कपड़े खरीदते समय हम अपनी ब्रांड का चुनाव स्टाइल, मूल्य, आराम और गुणवत्ता के लिए करते हैं। लेकिन जब हम उसके लेबल के पीछे की कहानी के बारे में सोचते हैं तो हमें वे लोग नज़र आते हैं जिन्होंने ये कपड़े बनाए हैं। अक्सर खराब परिस्थितियों में काम करने वाले इन लोगों को प्रतिदिन अपने अधिकारों और स्वतंत्रता के लिए संघर्ष करना पड़ता है। हम में से कई लोग अच्छी एवं सुरक्षित कार्य परिस्थितियों में बनाए गए कपड़े खरीदना चाहते हैं, लेकिन वैश्विक वस्त्र एवं परिधान उद्योग में इस बात की गारंटी बहुत मुश्किल है। इसका एक कारण इन ब्रांड के पास अपनी स्वयं की फैक्ट्री का ना होना भी है। अपनी फैक्ट्री में कपड़े तैयार करने की बजाय इनका उत्पादन कई अलग अलग कंपनियों द्वारा एक जटिल अंतर्राष्ट्रीय आपूर्ति श्रृंखला के अंतर्गत किया जाता है। जैसे कि एक टी शर्ट को उदाहरण लेते हैं। टी शर्ट खरीदने वाले व्यक्ति तथा उसे बनाने वाले लोगों के बीच एक श्रृंखला जुड़ी हुई होती है। जैसे कि कपड़े की दुकान, कपड़े का ब्रांड, उसका परिवहन, एजेंट और निस्संदेह वो फैक्ट्री जहाँ ये टी शर्ट बनाई जाती है। एक टी शर्ट को कई कर्मचारी मिलकर बनाते हैं, जो संभवतः अलग अलग फैक्ट्री में काम करते हैं। कुछ खास कपड़ों को तैयार करने में अधिक कर्मचारी भी लग सकते हैं। ऐसे में कई जगहों पर गड़बड़ी होने की संभावना रहती है। यह इस संपूर्ण आपूर्ति श्रृंखला का बस एक हिस्सा है। जैसे कि कपास को उगाने के लिए उसकी खेती होती है, फिर सूत की कताई होती है, उसकी रंगाई होती है, कपड़े में तैयार करने के लिए उसकी बुनाई होती है, जिसे बाद में सिलाई के लिए भेजा जाता है। यह बस एक टी शर्ट की आपूर्ति श्रृंखला है, जो किसी ब्रांड के सीजनल कलेक्शन का बस एक आइटम है। लेकिन ये सभी ब्रांड प्रत्येक सीजन दर्जनों या सौ से अधिक ऐसे डिजाइन बनाते हैं जिन्हें तैयार करने का ऑर्डर आमतौर पर कई अलग अलग फैक्ट्रियों को दिया जाता है। इस दौरान ये फैक्ट्री दर्जनों अलग अलग ब्रांड के लिए कपड़े तैयार करती है, जिसके परिमाण स्वरूप कपड़ों में बने चित्रों और उसकी बुनाई में अंतर हो जाता है। इतनी पेचीदा प्रणाली में आप ये कैसे सुनिश्चित कर सकते हैं कि जिन लोगों से ये कपड़े बनवाए जा रहे हैं, उनके साथ सही व्यवहार होता होगा? ऐसे में Fair Wear Foundation एक ऐसी संस्था है जो कपड़ा उत्पादन की आपूर्ति श्रृंखला के इन अलग अलग हिस्सों पर ध्यान देती है। सिलाई की फैक्ट्रियों में श्रम कानून के कई नियमों का उल्लंघन होता है। चूँकि सिलाई एक श्रम प्रधान व्यवसाय है, इसीलिए इसमें कई श्रमिकों की आवश्यकता होती है। Fair Wear Foundation में संयुक्त राष्ट्र संघ के सिद्धांतों पर आधारित आठ श्रमिक मानकों के तहत कार्य होता है और इसमें श्रमिक के मूल मानवाधिकारों का ध्यान रखा जाता है। अपनी पसंद का रोजगार चुनने की स्वतंत्रता मतलब कि किसी को जबरदस्ती काम करने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता। कोई मतभेद नहीं होता, बाल श्रम नहीं होता। मजदूरों को अपना संघ बनाने की स्वतंत्रता है और उनकी उचित मांगे पूरी की जाती है। निर्वाह मजदूरी का भुगतान किया जाता है, उचित कार्य समय होता है, काम करने का सुरक्षित एवं स्वस्थ वातावरण प्रदान किया जाता है तथा रोजगार संबंध कानूनी रूप से बाध्यकारी होते हैं, जो कि एक उचित और कानूनी अनुबंध है। तो ये मानक कार्य कैसे करते हैं? कभी-कभी ये बिल्कुल सीधा और स्पष्ट होता है। उदाहरण के लिए, जब मजदूरों को काम से अवकाश लेने या कपड़े चुराने से रोकने के लिए आग से बचाव के लिए बाहर निकलने का द्वार बंद कर दिया जाता है।
ये बंद द्वार स्वास्थ्य एवं सुरक्षा मानक का साफ़ उल्लंघन है तथा ऐसा करने की बजाय इन छोटी छोटी समस्याओं का दूसरे तरीके से आसानी से समाधान किया जा सकता है। लेकिन अधिकांश मामलों में इन उल्लंघनों के पीछे छिपे कारण आपस से जुड़े होते हैं और इनका मूल कारण फैक्ट्री के नियंत्रण से बाहर होता है। उदाहरण के लिए एक बहुत ही आम समस्या है कार्य समय का अत्यधिक लंबा होना। कई गारमेंट फैक्ट्रियों में लोग एक दिन में 16 घंटे और सप्ताह में 6 या 7 दिनों तक भी काम करते हैं, जो एक सप्ताह में 100 घंटों से भी ज़्यादा है। कभी कभी उन्हें एक साथ कई महीनों तक काम करना पड़ता है। आइए इस बारे में विचार करें कि इन सब का मतलब क्या निकलता है। अगर आप 16 घंटे काम करते हैं, मान लेते हैं कि आप सुबह सात बजे से रात 11 बजे तक काम करते हैं तो इसका मतलब है कि आपके पास आपके परिवार या आराम करने के लिए बिल्कुल भी समय नहीं है। यहाँ तक कि आपके पास सोने के लिए भी पर्याप्त समय नहीं है। लंबे समय तक काम करने से काम की गुणवत्ता और साथ साथ मजदूरों की सुरक्षा भी प्रभावित होती है। अब तक अधिकांश दुर्घटनाएँ ओवरटाइम करने के दौरान हुए हैं, जब मजदूर थक जाते हैं। तो फिर लोग इतने लंबे समय तक काम क्यों करते हैं? कभी कभी तो मजदूरों के लिए घर जाना ही मना होता है। लगभग हमेशा मजदूरों को मिलने वाला वेतन इतना कम होता है कि बिना ओवरटाइम के उनके लिए घर, पर्याप्त भोजन और अन्य मूल आवश्यकताएँ जुटा पाना मुश्किल होता है। इस तथ्य के बावजूद कि कार्य समय का अत्यधिक लंबा होना खतरनाक है और इससे उत्पाद की गुणवत्ता घटती है, फैक्ट्रियों पर कपड़े जल्दी डिलीवर करने का भारी दबाव होता है, नहीं तो वे अपना व्यवसाय और मजदूर अपनी नौकरी खो देंगे। ब्रांड बहुत कम समय में डिलीवरी मांगते हैं, अंतिम समय में ऑर्डर बदल देते हैं और बहुत ही कम पैसे देते हैं, जिससे पैसे कमाने का दबाव और कार्य समय दोनों ही बढ़ जाता है। स्टाइल में परिवर्तन और पीक सीज़न का मतलब है कि फैक्ट्री वालों को नहीं पता कि अब अगला ऑर्डर कब आएगा, इसलिए वे ज़्यादा बुकिंग कर लेते हैं। ओवरटाइम का एक अन्य कारण। इन अचानक दिए जाने वाले ऑर्डर का यह भी मतलब है कि मजदूरों को कोई अनुबंध नहीं मिलेगा अथवा उन्हें आराम से काम करने की अनुमति नहीं होगी। इसीलिए कार्य समय का अत्यधिक लंबा होना तनख्वाह, अनुबंध और स्वास्थ्य एवं सुरक्षा सहित ब्रांड के व्यवसाय के तरीके से भी जुड़ा हुआ है। श्रम मानक कई अन्य तरीकों से भी जुड़े हुए होते हैं। निर्वाह मजदूरी का भुगतान एक मुख्य समस्या है, क्योंकि इसके बाल श्रम जैसे परोक्ष परिणाम होते हैं। अगर माता पिता जीविका के लिए पर्याप्त अर्जन नहीं कर पाते हैं तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि उनके बच्चों का भविष्य किस दिशा में जा रहा है। संभवतः स्कूल की ओर तो नहीं। इसी तरह कोई मजदूर अपनी इच्छा से किसी मजदूर संघ का गठन या उसमें शामिल हो सकता है तथा सामूहिक रूप से अपनी मांग रख सकता है। ये बात सुनिश्चित करती है कि वे फैक्ट्री की स्थिति सुधारने में एक अहम भूमिका निभा सकते हैं।
बहुत अच्छा होगा अगर हम बस इन फैक्ट्रियों से अपनी स्थिति सुधारने के लिए कह देते और ऐसा हो जाता, लेकिन वास्तविकता यह है कि यह फैक्ट्री सब कुछ अपने आप ठीक नहीं कर सकती है। तो इसे उचित बनाने के लिए कौन जिम्मेदार है? सही मायने में इन फैक्ट्री की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है। मजदूरों को रोज़गार तो यही देते हैं, लेकिन ब्रांड की भी इसमें एक अहम भूमिका है। गुणवत्ता और मूल्य आवश्यकताओं के साथ साथ ये ब्रांड एक अच्छी कार्य परिस्थिति बना सकते हैं। इसके अलावा ब्रांड कार्य परिस्थितियों पर एक गहरा सकारात्मक प्रभाव डाल सकते हैं, उचित मूल्य प्रदान करके, उचित डिलीवरी समय प्रदान करके और फैक्ट्री को भावी ऑर्डर के लिए आश्वासन प्रदान करके। इसीलिए Fair Wear Foundation कई स्तरों पर काम करता है। हम उत्पादन देशों में फैक्ट्रियों की स्थिति जानते हैं और यूरोप में फैक्ट्रियों के साथ ब्रांड के व्यवसाय करने के तरीकों का निरीक्षण करते हैं। Fair Wear Foundation मजदूर संघ, श्रम और महिला समूहों, व्यवसाय संघों, सरकार और उपभोक्ता संगठनों के साथ उत्पादन देशों और यूरोप दोनों में ठोस उपाय ढूँढने के लिए भी काम करता है। मजदूर सीधे Fair Wear Foundation में शिकायत दर्ज करवा सकते हैं। Fair Wear Foundation ब्रांड के प्रदर्शन, फैक्ट्रियों की प्रगति सहित मजदूरों की शिकायतों के बारे में भी सार्वजनिक रूप से रिपोर्ट करता है। अब आपकी भूमिका आती है। सार्वजनिक रिपोर्टिंग में उपभोक्ता लेबल के पीछे की बात जान सकता है और कपड़े के उत्पादन की जानकारी के आधार पर इस बात का निर्णय ले सकता है कि उसे कौन सा कपड़ा खरीदना चाहिए। इस बारे में अधिक जानकारी के लिए fairwear.org पर जाएँ, जहाँ आप देख सकते हैं कि हम किन ब्रांड के साथ काम करते हैं और साथ ही अपने देश में उत्पाद विक्रय करने वाले Fair Wear Foundation सदस्यों की एक शॉपिंग सूची बना सकते हैं।